नमस्कार, मैं हूं जूही वर्मा और आप देख रहे हैं news live M P dot com. क्या मुख्यमंत्री Shivraj singh chouhan और राज्यसभा सांसद Jyotiraditya Scindia के बीच कुछ तलखियां बढ़ चुकी हैं? क्या इन दोनों के संबंध अब पहले जितने मधुर नहीं रहे? जैसी केमिस्ट्री पिछले पिछले दिनों इन दोनों के बीच में दिखाई दी, दोनों एक दूसरे से मिलना जुलना बढ़ा, एक एक साथ कई कार्यक्रमों में शामिल हुए, तो क्या अब वो जो साथ था वो टूट रहा है? क्या अब उतना जो दोस्ताना संबंध गहरे हो रहे थे उन गहराइयों में कुछ कमी आ रही है? ये सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि एक बार फिर Jyotiraditya Scindia भोपाल आ रहे हैं और इस बार ये तय था कार्यक्रम कि CM Shivraj singh chouhan के साथ उनके बंगले पर तकरीबन एक घंटे के दोनों बैठक करेंगे, दोनों में बातचीत होगी जिसमें कई अहम मुद्दों पर डिस्कशन होना तय माना जा रहा था, जैसे मंत्रिमंडल विस्तार, निगम मंडलों में नियुक्तियां, क्योंकि चुनावी नतीजे आए डेढ़ महीने का समय तकरीबन बीत चुका है पर अभी तक किसी नतीजे पर नहीं पहुंच पाए हैं CM Shivraj singh chouhan कि वो मंत्रिमंडल विस्तार कब करेंगे, निगम मंडल में नियुक्तियां कब करेंगे। सिंधिया समर्थक जो पहले दो समर्थक मंत्री थे उन्होंने इस्तीफा दिया, उनकी कैबिनेट में कब वापसी होगी और हारे हुए सिंधिया समर्थकों का क्या होगा, इन सब मामलों पर बैठक होनी थी, लेकिन अब ये बैठक टल चुकी है। कहा जा रहा है कि सिंधिया दो दिन भोपाल तो रहेंगे, संगठन के दूसरे पदाधिकारियों से उनकी मुलाकात जरूर होगी, पर CM Shivraj singh chouhan से उनके निवास पर मुलाकात नहीं होगी। फिलहाल ये ताज़ा खबर आ रही है और इसकी एक बड़ी वजह ये बताई जा रही है कि फिलहाल मंत्रिमंडल विस्तार, निगम मंडल की नियुक्तियों जैसे विषय पर CM Shivraj singh chouhan किसी तरह का डिस्कशन नहीं करना चाहते, क्योंकि वो ये फैसला ले चुके हैं कि फिलहाल ना तो कैबिनेट एक्सपेंशन होना है, ना निगम मंडल में किसी को नियुक्ति दी जानी है। वजह ये है कि किसी भी तरह के असंतोष को दोबारा हवा देने के मूड में नहीं है शिवराज। यही वजह है कि उन्होंने Jyotiraditya Scindia के साथ बैठक टाल दी है। अब इसमें बीजेपी का ये कहना है कि बैठक, ये मुलाकात कहीं भी हो सकती है। कार्यक्रम, जिस कार्यक्रम के लिए Jyotiraditya Scindia दिल्ली से भोपाल आ रहे हैं, उस कार्यक्रम स्थल पर दोनों की मुलाकात होगी। जरूरी नहीं है कि ये मुलाकात अलग से उनके घर पे ही हो। जबकि कांग्रेस के पास एक नया मुद्दा आ चुका है इसके जरिए और उन्होंने फिर वही बात दोहराई है कि ये Jyotiraditya Scindia को अब इसी तरह बीजेपी जो है वो इसी तरह लटका के रखेगी हर काम से और अब उनको असलियत पता चलेगी। अब सच्चाई क्या है सियासी गलियारों ही बेहतर जान सकते हैं। फिलहाल के लिए यही कहा जा सकता है कि सिंधिया और शिवराज में फिलहाल सब कुछ ठीक नजर नहीं आता। नमस्कार।